नमस्ते प्रीती के रसोई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे बाउंटी चॉकलेट बार यह बच्चों को बहुत पुसंद आता है और बहुत जल्दी बन जाता है सिर्प नारियल को दूद में पकाना होता है और चॉकलेट से कोटिंग करना होता है और हम आज को मीडियम रखेंगे और थोड़ा सा चला लेंगे और उसके बाद हम डालेंगे एक कप नारियल का गुरादा झान एक काप दूद और एक पर नारियल अब इसको ठोड़ा मिक्स कर लेंगे चलाते हुए उसके बाद हम डालेंगे वन थर्ड कप सक्कर यानि चार से पांच चमच सक्कर है हमारा और इसको भी हम डालके अच्छे से मिला लेंगे लगातार चलाते हुए और अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा मिल्क पाउडर ये दो चमच मिल्क पाउडर है डाल देंगे अब हम इसको चलाते हुए डूड को एकड़ा कर लेंगे सुखा लेंगे दूड को और ये डो एकड़ा हो जाएगा जब सुख जाएगा तो और ये देखिए साथ से आठ मिनट हो गए अब हम गाईस को बन करेंगे और यह देखी एकदम इकठा हो गया है डो और अब हम इसको पैन से निकाल देंगे ताकि हमारा ठंडा हो जाए इसको हम थोड़ा ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद हम इसका बार बना लेंगे और यह देखिए हमारा डो ठंडा हो चुका है अब हम हाथों में घी ल कितना अच्छा बार बन चुका है और ऐसे लंबा लंबा हम सारा बना लेंगे देखिए यह कितना अच्छा लग रहा है अब हम इसको फ्रीज में रख देंगे घंटे के लिए ताकि अब हम चोकलेट पिघला लेते हैं यह हमारा डेर्ट ग्राम डार्क चोकलेट है इसको ठोड़ा तोड़ लेंगे और इसको हमें मिल्ट करना है तो इसके लिए हम डवल बॉलर लेंगे एक पेन में पानी रखेंगे उसको उबलने देंगे और उबलने के बाद हम ये बावल उपर रख देंगे चोकलेट वाला और इसको लगतार चलाते हुए हम इसको मिल्ट करेंगे और इसको ढग के हम नहीं करेंगे नहीं तो उसमें भाब बनके पानी अंदर जाएगा तो अच्छा नहीं रहेगा तो इसको हम लगतार चलाते हु अब हम एक ट्रे लेंगे ट्रे पर बटर पेपर रख देंगे उस पर कोटिंग करके रखने के लिए और अब हम एक उठाएंगे बार और डालेंगे और चारों तरफ अच्छे से मिला के कोट करके और काटे की चमच से उठा के आराम से बटर पेपर पर रख देंगे और देख से और देखिए कितना अच्छा लग रहा है तो ऐसे ही हम सारा एके करके डिप करते जाएंगे चौकलेट में और बटर पेपर पर रखते जाएंगे और ध्यान से रखेंगे और यह देखिए हमारा हो चुका है अब हम इसको फ्रीज में रख देंगे एक घंटे के लिए यह हम थोड़ा सा ऐसे काटेंगे और फिर बटर पेपर रखेंगे और ऐसे छोटा-छोटा चौकलेट चिप्स बना लेंगे देखिए कितने अच्छा लग रहा है प्यारे और इसको भी हम फ्रीज में रख देंगे आधे घंटे के लिए और यह देखिए यह हमारा चौकलेट सजाएं इसको आप बच्चों के लिए बढ़ेपाटि में बना सकते हैं तो यह आसांत ही को आप जरूर ट्राइ करें और अपने परिवारों और दोस्तों में गर कर एंक कमेंट में बताएं कि आपका अनभव कैसा रहा अच्छा खाएं सोस्त रहें मस्त रहें मिलते हैं नेक्ष वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर और हां लाइक शेर सब्सक्राइब एंड फोलो करना ना भूलें